हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से अपने यूट्यूब चैनल पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने जीवन का आनंद ले रहे होंगे। अभी हम लोग यहाँ पे यूनाइटेड ब्रेवरीज लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे और ये जो आपको दिख रहा होगा इसने नवंबर मंथ में लगभग लगभग यहाँ पे हाई लगाया है। ऑल टाइम नवंबर मंथ में हाई लगाया है इसने लगभग लगभग एटीन हंड्रेड रुपीज़ का। और उसके बाद में फिर से फेब मंथ में इसने कोशिश किया है इस के आसपास जाने का और सेवनटीन हंड्रेड से इसमें एक सेलिंग ट्रिगर हो गया है और अभी ये आज के दिन लगभग लगभग सेवन परसेंट डाउन है। तो ये क्यों नीचे जा रहा है, इसके पीछे का हम लोग रीजन फाइंड आउट करेंगे। उसके लिए हम लोग को फंडामेंटल एनालिसिस करना पड़ेगा। टेक्निकली हम लोग फाइंड आउट करेंगे कि ये किस लेवल से ऊपर की ओर निकल सकता है एंड फ्यूचर व्यू चेक करेंगे एंड टेक्निकली हम लोग इसका एंट्री पॉइंट फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो आपको अगर वीडियो लंबी लगे तो आप वन पॉइंट फाइव के स्पीड से आ, देख सकते हैं वीडियो। तो अभी हम लोग इसके fundamentals को पहले चेक करेंगे। तो यहाँ पे stock P one zero nine है और वन जीरो नाइन बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए R O C five point two three percent है जो कि कम है लेकिन चलेगा, पॉजिटिव है। R O E three point one three percent है जो कि अगेन बहुत कम है, ठीक है। और हम लोग अगर यहाँ से नीचे जाएंगे, यहाँ पे पीयर कंपैरिजन करेंगे तो आ, इसके यूनाइटेड ब्रेवरीज इसका जो मार्केट कैपिटल है वो है thirty six thousand nine twenty nine zero two point three four crore का एंड स्टॉक पी चल रहा है वन जीरो एट सिक्स, ठीक है। अगर इसको यूनाइटेड स्पिरिट से कंपेयर करें तो इसका मार्केट कैपिटल है sixty three thousand nine twenty nine point seven four crore and stock P इसका है seventy four point seven six. तो बात मानिए कि जो स्टॉक पी यूनाइटेड ब्रेवरीज का है वो यूनाइटेड स्प्राइट्स का है वो ज़्यादा अच्छा है यूनाइटेड ब्रेवरीज के कंपेरिजन में, ठीक है, क्योंकि बड़ी कंपनी भी है और पी भी कम चल रहा है तो जो शेयर का प्राइस है वो सही चल रहा होगा। लेकिन अगर उस हिसाब से अगर यूनाइटेड ब्रेवरीज की माने तो इसका जो भी मार्केट कैपिटल है उसके हिसाब से जो ये अभी शेयर का प्राइस चल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, इसीलिए एक ये पॉइंट हो सकता है इसकी गिरावट में, ठीक है। और भी ढेर सारी कंपनियां हैं लेकिन हम लोग उन दोनों को कंपेयर कर लिया। अब हम लोग यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सेल्स देखेंगे तो सेल्स यहाँ पे देखेंगे मार्च में यहाँ पे अच्छा खासा सेल्स था, उसके बाद दो क्वार्टर में थोड़ा सा गिरा, ठीक है। दो क्वार्टर गिरने के बाद दिसंबर क्वार्टर में फिर से इन्होंने अच्छा यहाँ पे पोस्ट किया है सेल्स, ठीक है। नेट प्रॉफिट अगर हम लोग बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे इक्यानवे करोड़ का यहाँ पे अनाउंस किया इन्होंने, जिसको लास्ट क्वार्टर सितंबर से अगर कंपेयर करेंगे तो अस्सी करोड़ था, उसके हिसाब से यहाँ पे एक हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिला मिला है, ठीक है। अगर दिसंबर क्वार्टर से अगर हम लोग इसको कंपेयर करें तो यहाँ पे एक सौ सत्ताईस करोड़ था, यहाँ पे सत्तानवे करोड़ है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके हिसाब से कम है, ठीक है, इसके हिसाब से बहुत कम है। और अभी आपको एक चीज़ और नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे ये जो इक्यानवे है इससे ज़्यादा है, लेकिन ये जो मार्च था इसमें ज़्यादा इन्होंने बनाया था, उसके बाद से अभी ये इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पाए हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा है इनका, नो डाउट, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी में हम लोग को डाउट नज़र जा रहा है। अभी हम लोग और नीचे जाएंगे और इसके लास्ट पिछले दस साल का जब रिकॉर्ड चेक करेंगे तब हम लोग को और ज़्यादा क्लियर होगा कि इनका जो भी पी एन एल है कैसा चल रहा है। तो यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग नेट प्रॉफिट ही देखेंगे और यहाँ पे नेट प्रॉफिट में हम लोग एक चीज़ नोटिस करेंगे कि यहाँ पे लास्ट ईयर का है जो आ, यहाँ पे प्रॉफिट है एक सौ तेरह करोड़ है, ठीक है, एक सौ तेरह करोड़ है एंड उसके पहले का जो प्रॉफिट था वो चार सौ अट्ठाईस करोड़ था।
तो ये जो पीछे का रिकॉर्ड है वहाँ से ही असेंडिंग ऑर्डर में आ रहा था, लेकिन यहाँ पे जो मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी था यहाँ पे पहली बार इनका प्रॉफिटेबिलिटी पे असर पड़ा था एंड उसके बाद जो आ, असर पड़ा है वो लास्ट फाइनेंशियल ईयर में पड़ा है। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इनका बिजनेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे नीचे जाता हुआ दिखा है, क्योंकि यहाँ पे जो भी प्रॉफिट इन्होंने पोस्ट किया वो बहुत कम हो गया है। नो डाउट पिछले चार क्वार्टर का जो यहाँ पे रिजल्ट है टू नाइन्टी नाइन करोड़ है, तो आने वाले जो साल का ये जो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है, ठीक है, ये जो फाइनेंशियल ईयर एंड होगा ये साल का यहाँ पे फाइनेंशियल रिजल्ट अच्छा ये पोस्ट करने वाले हैं, ये यहाँ से पता चल रहा है। तो फंडामेंटली अभी तक मुझे कंपनी सही लग रही है अगर स्टॉक पी को छोड़ दिया जाए तो। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम लोग चेक करेंगे तो यहाँ पे प्रोमोटर्स देखेंगे, प्रोमोटर्स के पास जो भी माल था उन्होंने अच्छा खासा फिर से जो माल बेच रखा था फिर से खरीद लिया है, जो कि बहुत ही यहाँ पे स्ट्रांग है इंडिकेशन कि आने वाले समय में कंपनी अच्छा कर सकता है, क्योंकि जो कंपनी का माल है उन्होंने वापस खरीदा है, ठीक है। दूसरा एफ I की बात की जाए तो एफ I ने जो दिसंबर क्वार्टर में जितना उनके पास लास्ट ईयर के दिसंबर क्वार्टर में ट्वेंटी के दिसंबर क्वार्टर में जो माल पड़ा था, ठीक है, उससे माल अभी घटा दिया है उससे, और उसके बाद से लगभग लगभग जो भी चार क्वार्टर उसका जो एवरेज इनके पास माल पड़ा है उतना ही पड़ा है, ना ज़्यादा बेचा है ना इन्होंने ज़्यादा खरीदा है। डी आईज की बात करी जाए तो डी आईज का इंटरेस्ट बना हुआ है और इंटरेस्ट धीरे धीरे बढ़ रहा है इस शेयर में, तो आने वाले का फ्यूचर जो ग्रोथ है अगर डी आईज की व्यू से देखा जाए तो फ्यूचर ग्रोथ अच्छा है और ये हमें बढ़िया अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। पब्लिक की बात की जाए तो पब्लिक का भी इंटरेस्ट बना हुआ है, जो गवर्नमेंट के पास स्टैक था वो पिछले तीन क्वार्टर से बना हुआ है और ये मार्च क्वार्टर में इन्होंने बहुत ज़्यादा माल बेचा है, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल व्यू देखा जाए तो ओवरऑल व्यू यही पता चल रहा है कि जो पी है वो काफ़ी ज़्यादा जा चुका था, जिसके कारण अब मार्केट अपना जो भी प्राइस है उसको एडजस्ट कर रहा है एंड प्रॉफिट धीरे धीरे कंपनी बना रही है, जिसमें थोड़ा सा गिरावट आया, आया था एंड फिर से उसके ऊपर ये निकलने की कोशिश कर रही है, ठीक है। तो बिजनेस धंधा इनका अच्छा चल रहा है, ठीक है। धंधे की बात की जाए धंधा अच्छा चल रहा है, बस ये थोड़ा सा इनका जो शेयर है काफ़ी ऊपर निकल गया था, इसलिए इसमें एक तरह का प्रॉफिट बुकिंग आया, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग के बाद अभी सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू हो गया है, क्योंकि यहाँ ऊपर जाने की कोशिश किया है, लेकिन अभी आपको पता है पूरा मार्केट डाउन चल रहा है, तो उसके हिसाब से कुछ ना कुछ फैक्टर्स होंगे जो इस कंपनी को इस आ, कंपनी को ज़्यादा यहाँ पे नुकसान पहुँचा सकते होंगे, इसलिए इसमें काफ़ी तेज़ी सेलिंग हुई है, ठीक है। और कोई पॉइंट नहीं है, फंडामेंटली ये स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे हम लोग अब क्या करेंगे, अभी हम लोग यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे जाएंगे एंड वहाँ पे सपोर्ट ढूंढेंगे, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम पे अगर मैं यहाँ पे रेक्टेंगल ड्राइंग यहाँ पे एक सपोर्ट जोन ड्राइंग ड्रॉ कर दूँ तो यहाँ पे अभी जिस जोन में है ये एक सपोर्ट जोन है, याद रखिएगा। अभी जिस जोन में ये ट्रैवल कर रहा है एक सपोर्ट जोन है और ये सपोर्ट जोन लगभग लगभग थर्टीन सिक्सटी वन के आसपास है, ठीक है। इस जोन से अगर कहीं से भी हमको अभी अभी वन डे टाइम फ्रेम पे देखेंगे, वन डे टाइम फ्रेम पे अगर हमें कहीं भी प्राइस एक्शन दिखेगा तो हम लोग बाई करने की कोशिश करेंगे।
इसके बाद का जो जोन है अगर वो अगर इसे ब्रेक कर देता है, ठीक है, मान लीजिए थर्टीन सिक्सटी को ब्रेक कर देता है तो इसके बाद का जो जोन है वो थर्टीन हंड्रेड के आसपास है, ठीक है, थर्टीन हंड्रेड से लेके लगभग लगभग ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी के आसपास है। तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट का जोन होगा और अगर ये यहाँ यहाँ रुकता नहीं है और इसके इस जोन में आ जाता है तो इस जोन में हम लोग प्राइस एक्शन ढूंढेंगे ऊपर जाने के लिए, क्योंकि कभी भी कोई भी शेयर अगर फंडामेंटली स्ट्रांग है तो बात मानिए आज नहीं तो कल वो ऊपर जाएगा और जो भी प्रॉफिट होगा वो हमें अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। तो यहाँ पे आज काफ़ी तेज़ी से इसमें सेलिंग हुई है जो हमें पता चल रहा है। और अगर ये यहाँ से मान लीजिए ऊपर जाता है और इसे ऊपर जाने के बाद फिर से इस लो को ब्रेक करके और नीचे आता है तो हो सकता है ये फिर इस जोन से वापस जाएगा, ठीक है। तो कभी भी शेयर ऊपर से नीचे की ओर जाता है तो किस तरीके से नीचे जाता है तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। नीचे आया, फर्स्ट टाइम ऊपर गया, हम लोगों ने नहीं बाई किया, फिर से जब वो नीचे आके ऊपर गया और ये यहाँ पे जब वीक को इसने क्रॉस किया है और अपने लो को ब्रेक नहीं किया, लो को ब्रेक किया होता तो इस लो को ब्रेक करता तो हम लोग बाई नहीं करते, लेकिन इसने लो को ब्रेक करने की जगह अपने हाई को क्रॉस किया और यहाँ से ऊपर की ओर निकल गया। तो इस तरीके से हम लोग सेम सिनेरियो यहाँ पे ढूंढेंगे और फाइंड आउट करेंगे कि जब भी, ठीक है, जिस समय भी यहाँ पे ऐसा सिनेरियो बनेगा, मान लीजिए यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता है लेकिन फिर से नीचे आ जाता है और इसका कभी ये वीक क्रॉस नहीं करता है, ठीक है, तो हम इसमें बाई नहीं करेंगे। लेकिन अगर ये यहीं से फिर से और नीचे आता है और आने के आस आने के बाद यहाँ पे twelve fifty, twelve eighty, twelve forty के आसपास ऐसा ही कुछ प्राइस एक्शन बनाता है तो हम लोग कुछ क्वांटिटी यहाँ पे बाई करेंगे, बाकी क्वांटिटी हम लोग जब यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेक करके ऊपर की ओर निकलेगा और तब हम लोग बाई करेंगे, ठीक है, अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रखेंगे। तो जैसा इसका fundamentals है उसे देखते हुए मुझे लग रहा है अगर ये यहाँ से ऊपर की ओर निकलता है एंड वीकली टाइम फ्रेम पे बात मानिए अगर ग्रीन कैंडल बनाता है, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम पे जब भी ये यहाँ से ऊपर की ओर निकलेगा और ये जो ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक करके ऊपर ट्रेवल करने लगेगा, जब फिफ्टीन हंड्रेड का लेवल ये क्रॉस कर देगा तो आने वाले फ्यूचर में इसका जो लेवल है वो काफ़ी ऊपर जाएगा। हो सकता है नेक्स्ट टू इयर्स में इसमें हम लोग को टू थाउजेंड का लेवल देखने को मिले, वन ईयर में भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा मान के चले तो ज़्यादा बेटर है। टू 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 थाउजेंड का लेवल हम लोग को इसमें आने वाले दो तीन साल में देखने को, दो साल में मान लीजिए मिल सकता है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर ये अगर यहाँ से अगर ये रेंज देखा जाए तो लगभग लगभग कितने का रेंज है, फाइव हंड्रेड का रेंज है, राइट। अगर ये जब भी इस ले, इस जोन को ये जो यहाँ पे बना रहा है, ठीक है, इसको जब भी ब्रेक करके ऊपर की ओर निकलेगा तो यहाँ से लगभग लगभग वन थाउजेंड का लेवल वन थाउजेंड का टारगेट देगा, तो हमारा ट्वेंटी एट हंड्रेड के आसपास का टारगेट निकल के आएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आने वाले एक दो साल में तो ये लेवल को क्रॉस करेगा ही, उसके बाद ब्रेक करता है तो और भी अच्छा खासा हम लोग को लेवल देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर ये यहाँ से निकलता है तो पहला लेवल फिफ्टीन हंड्रेड, फिर सिक्सटीन हंड्रेड और उसके बाद का सेवनटीन हंड्रेड का हमारा टारगेट होगा। और इसको यहाँ से नीचे फिर से ब्रेक कर देता है तो हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे और फिर कभी ये इलेवन हंड्रेड के आसपास ऐसा प्राइस एक्शन बनाएगा तो हम लोग बाई करने के बारे में सोचेंगे। देखिए इतना नीचे आएगा नहीं, ठीक है, लेकिन मार्केट के सिनारियो के हिसाब से हम कुछ बोल नहीं सकते हैं। अगर मार्केट जिस लेवल पे वहाँ से चार हज़ार पॉइंट नीचे जाता है तो ये भी और नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये थी मेरी एनालिसिस।
आपको किसी कोई भी एनालिसिस कोई भी डिसीजन लेने के पहले अपनी एनालिसिस करनी है एंड उसके बाद ही कोई भी डिसीजन लेना है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको एनालिसिस पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम लोग मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।